दोस्तो यूटूब में एक new update आया है जिसमें new features एक add किया गया है जो दोस्तो सभी को confused कर दिया है अब दोस्तो आपको यह features पता ही होगा अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता दूँ कि यूटूब में एक update आया है जिसमें एक new features आया है जो है दोस्तो वीडियो का quality को लेकर जिहां दोस्तो video quality को लेकर जो है एक features आये जो सभी को confused कर दिया है किसी को यह features पसंद आये तो कोई जो है इस features को हटाना चाहते यानि remove करना चाहते हैं कि वो इस feature के साथ नहीं रह सकते और यह features जो है दोस्तो यह video quality के उपर आया है और इसमें काफी लोग confused भी है और किसी को प दोस्तो रिमूब नहीं होगा तो इसका क्या solution है आप किस तरीके से जो है देख सकते हैं अगर आपके mobile का जो data है वो जल्दी खतम हो जाता है या फिर आपका high quality पर चलता है जल्दी खतम हो जाता है या फिर आपका net जादा है लेकिन low quality पर वीडियो चलता है कुछ साब साब दिखाई नहीं देता है दुंदला दिखाई देता है तो दोस्तो मैं आपको बताऊंगा कि आप कौन से सेटिंग कर सकते हैं जिससे आपका mobile का data बचे और अच्छी quality आए और अगर आपका ख़राब quality आ रहे तो आप उसको सही कैसे कर सकते हैं दोस्तो पहले जो quality option था वीड में पूर देखना और वीडियो पसंद आये तो यहां पर उतके सेक्राणाहे होग zag सेटिंग करते हैं यहां पर डोпервै आप इस इसे फीचर को अगर डिमॉब करना चाहते हैं तो सेटिंग में जाके और यूटूब का जो अपडेट से आप उसको अनिस्टॉल कर सकते हो लेकिन दोस्तों अनिस्टॉल करने का कोई फायदा यहां पर नहीं है क्योंकि दोस्तों आज नहीं तो कल यूटूब जो है फिर से आपको अपडेट करना ही पड़ेगा और यह फीचर जो है फिर से आही जायेगा तो आपको इसे रिमूब करके हटा के कोई भी फायदा नहीं है आपको इसी के साथ जो है रहना पड़ेगा आपको इस फीचर के साथ ही जो है आगे चलना पड़ेगा तो अब मैं आपको बता दू कि आप इस feature को किस तरीके से जो है setting कर सकते हैं किस तरीके से आप इसका यूज कर सकते हैं ताकि आपको कम इंटरनेट पर भी ज्यादा high quality वीडियो दिखाई दे तो दोस्तों सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं यह वीडियो है और इसके three dot पर मैं क्लिक करता हूँ three dot पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर quality का option आ रहोगा आपको इस पर क्लिक करना है आप इस पर जैसे क्लिक करोगे तो आपको यहां पर जो है चार option दिखते हैं एक तो है auto दूसरा है higher picture quality तीसरा है data saver और चौथा जो है वह है advanced mode लेकिन दोस्तों सबसे पहले मैं आपको पहले से समझाता हूं दोस्तों जो पहला है auto mode यह दोस्तों उसके लिए है जो wifi यूज करते हैं जिसका internet speed जादा है क्योंकि दोस्तों auto mode पर अगर आप select करते हैं तो इससे यह होगा कि अगर आपका internet की speed जादा है तो आपको जो हाई quality picture यहां पर दिखाए देगा जा दोस्तों अगर आपका internet speed सही है आपका fast इंटरनेट speed अगर fast है तो आपको हाई quality जो है हाई video quality जो है यहां पर दिखेगा और दोस्तों इसमें एक नुक्सान भी है अगर आपको रोज के हिसाब से 1GB, 1.5GB या 2GB data अगर मिलता है और अगर आप video देखते हो तो अगर आपका speed बढ़िया है अगर आपका internet speed बढ़िया है और quality यहां पर आपको सही दिखेगा तो आपका data जो है वो जल्दी खतम हो जाएगा जो 1GB, 1.5GB या फिर 2GB आपको मिलता है वो जल्दी यहां पर खतम हो जाएगा और अगर आपका internet speed slow है तो यहां पर आपको low picture quality यहां पर दिखाएगा जैसा कि आप यहां देख सकते है low picture quality दिखाएगा तो दोस्तों मैं यह option जो है यह उन्हें को recommend करूंगा जो wifi लगवार के जिनका internet speed सही है और जो wifi लगवार के वो इस auto mode के साथ जो है वो जा सकते क्यूंकि इसमें आपको अगर internet speed आपका सही है तो आपको high picture quality मिलेगा अगर आपके घर में wifi लगा हुआ है तो अब इसके बाद दूसरा option है higher picture quality यह दोस्तों अगर आप इस option पे अग आपका internet speed सही होना चाहिए नहीं तो आपका जो वही है गोला जो circle घूमता है वही आपको loading लेता रहेगा अगर आपका internet speed सही नहीं है तो यह option उन्हीं के लिए है जिनका internet speed ज्यादा है और जो wifi लगवार के वो इस option के साथ जो है वो जा सकते है इस feature के साथ जो है वो वीडि कुछ आपको data saver यानी low quality में दिखेगा वीडियो जो हो दोस्तों का data जो है वो वह बचा रहेगा कम यूज होगा बहुत ही कम data लोё क्वाल्टी में आपको यहां से video वीडियो दिखेगा लेकिन आपका डाटा जो है वह सेव होगा अब दोस्ते इसमें चौथा जो है वह है एडवांस ऑप्सेल चौथा जो इसमें फीचर से वह है एडवांस का यहां पर आप देख सकते हैं जैसे मैं एडवांस पर क्लिक करूंगा तो यह सेम पुराने वाले पर यहां पर tenure के तरह है जो पुराने फीचर में यहां पर है कि अगर इसी वीडियो के लिए है यानि आप इसी वीडियो को जो है रहा करूँको अग्ला इस वीडियो चाल करोगे यह पर सेट करना पर आपको एड़ जाएगा पर सेट करणा पर यानि आपको दोस्ते हर बार आपको विडियो क्वालटी सेट करना पड़े लेकिन दोस्तों इसका एक solution भी है जैसे कि मैं आपको वापस आपके दिखा देता हूं यहाँ पर जैसे आप quality पर आऊ गए और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं तो यहाँ पर आप आप एक quality सेट कर सकते हैं जो कि हर वीडियो में आपका जो है जो भी वीडियो आप यूटूब पर देखोगे आपका हर वीडियो में यही क्वाल्टी आएगा जैसे कि मैं आपको बता चुका ऑटो अगर आपका इंटरनेट स्पीड बढ़िया है तो आप यहाँ पर हाई पि यहाँशाब से मजल है और आपको देखने को मिलेगा बचा रहेगा और वीडियो कौल्टी लेकिन आपको खराम मिलेगा तीसरा है वाइफाई तो वाइफाई यूजर्स के लिए मैं आपको रिकमेंट करूंगा कि आप आप रहने दे क्योंकि आप रखोगा तो जैसे आपका इंटरेट का स्पीड होगा उसी हिसाब से आपको वीडियो क्वाल्टी भी दिखाया जायागा और यहां पर दूसरा जो फीचर्स बढ़िया लगते हैं आप उनके साथ जो है यहां जा सकते हो तो दोस्तों यह थे यूटूब के यूटूब पे वीडियो क्वाल्टी के निव फीचर्स और आपको दोस्तों मैं सभी बता दियो एक एक करके आपको एक्स्प्लेइन कर दिया हो आपको जो पसं लुएक कें करके आप किस तर grape अगर का इंटरे डे स्पीट बढ़िया है तो कौन सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपका सबसक्राइब कर संबेडल करना झाए तो आप मुझे नीचे कमेंट करिए वीडियो रिप्लाय करूंगा और और दोस्तों मुझे इंस्टा पर फॉलो करें और दोस्तों इंस्टा पर फॉलो करके वहाँ पर मैसेज करें, वहाँ भी मैं आपको reply जरूर दूँगा, दोस्तों मेरा username है इस संतोस, तो दोस्तों आज के इस वीडियों बस इतना ही, दोस्तों मिलते हैं किसी अगले वीजिलो और बाबन